Hello everyone, welcome back to our class. आज की क्लास का हमारा टॉपिक है उत्तराखण्ड वन, वन आंदोलन व वन्य जीव। लास्ट क्लास में आपने उत्तराखंड का जो भूगोल है, उत्तराखंड की ज्योग्राफी है, उसमें हमने सारी चीज़ें कवर कर ली है। आज हम बात करेंगे कि उत्तराखंड में वनों को बचाने के लिए कौन-कौन से आंदोलन हुए थे, किन-किन लोगों ने उसमें भाग लिया था, वो सारी चीज़ें आज कवर होंगी। पहले सबसे पहले बात आती है कि यहाँ पे कितने वन हैं, कहाँ सबसे ज़्यादा है, कहाँ सबसे कम है। तो एक होता है आपका वन क्षेत्रफल और दूसरा होता है वन प्रतिशत। ये दोनों चीज़ों में आपको अंतर समझना है कि वन क्षेत्रफल, अगर हम बात करें तो वन क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा कहाँ है, पौड़ी में है, और सबसे कम कहाँ है, उधम सिंह नगर में। मैदानी जिला है इसलिए यहाँ पे सबसे कम है वन क्षेत्रफल। अब देखिए दूसरी बात आती है वन प्रतिशत। प्रतिशत सबसे ज़्यादा कहाँ है, नैनीताल में, यानी वनों का परसेंटेज सबसे ज़्यादा नैनीताल में, जबकि वनों का एरिया सबसे ज़्यादा कहाँ है, पौड़ी में है। एक क्वेश्चन बनता है कि इनको अरेंज करिए कि सबसे ज़्यादा व सबसे कम, तो आपको उसके लिस्ट नीचे की दो चार ज़िले भी याद होने चाहिए। तो वन क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा पौड़ी में, फिर नैनीताल में, फिर उत्तरकाशी और फिर चमोली में है। और वन परसेंटेज की बात करें तो सबसे ज़्यादा नैनीताल, चंपावत, पौड़ी और बागेश्वर, ये आपकी दो चीज़ें हो गई हैं। और उधम सिंह नगर तो दोनों में कॉमन है। उसके बाद आता है कि सबसे ज़्यादा अति सघन वन कहाँ पे है, तो अति सघन वन, वन है जो वो है नैनीताल, देहरादून और पिथौरागढ़ में। उसके बाद आती है मध्यम सघन वन, ये आपके पौड़ी, उत्तरकाशी, नैनीताल और चमोली। और खुले वन जो हैं वो पौड़ी, चमोली, उत्तरकाशी और टिहरी। और सबसे ज़्यादा जो झाड़ियाँ पाई जाती हैं वो टिहरी में पाई जाती हैं। ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, आपको वन प्रतिशत और वन जो क्षेत्रफल है उसका पता होना चाहिए। उसके बाद है कि वनों का जो क्षेत्रफल है वो गढ़वाल मंडल में ज़्यादा है या फिर कुमाऊं मंडल में, तो वनों का क्षेत्रफल गढ़वाल मंडल में ज़्यादा है। सिक्सटी परसेंट वन आपके गढ़वाल में है, जबकि कुमाऊं में कितने हैं, चालीस प्रतिशत। और गढ़वाल में भी पौड़ी गढ़वाल में सबसे ज़्यादा है और कुमाऊं में क्या है आपका, नैनीताल में सबसे ज़्यादा है। तो ये आपके जो वनों के बारे में ब्रीफ बातें थी कि कौन कहाँ कितने वन हैं, वो सारे आपके इसमें क्लियर हो गए हैं। अब यहाँ पे है कि जड़ी बूटी संरक्षण, संग्रहण और विपणन हेतु संस्थान, यानी कि उनके प्रिजर्वेशन, उनके कलेक्शन और उनको सेलिंग के लिए जो संस्थान बने हैं वो कहाँ कहाँ पे है। अब फर्स्ट है जो Indian drugs and pharmaceuticals limited, ये है आपका ऋषिकेश देहरादून में। ऋषिकेश आपका तीन जिलों में बटा हुआ है, तो ये देहरादून वाले पोर्शन में आपका क्या है, Indian drugs and pharmaceutical limited. उसके बाद है Indian medicine and pharmaceutical limited, ये है आपका मोहान अल्मोड़ा में।
Then Indian Institute of for Indian Institute of Ayurveda for Drugs and Research, ये है आपका ताड़ीखेत अल्मोड़ा में। इससे कई लोग हरिद्वार से जोड़ देते हैं क्योंकि वहाँ पे पतंजलि का है, लेकिन नहीं, ये आपका कहाँ है, ताड़ीखेत अल्मोड़ा में। Then है आपका कोऑपरेटिव ड्रग फैक्ट्री, ये रानीखेत अल्मोड़ा में है। दो तो आपके ये अल्मोड़ा में हो गए हैं। फिर आपका कुमाऊं मंडल विकास निगम, ये हो गया नैनीताल में, और गढ़वाल मंडल विकास निगम ये पौड़ी में हो गया है। Then अब है कि जड़ी बूटी और औषधीय क्षेत्र में शोध एवं विकास हेतु संस्थाएं। तो सबसे ज़्यादा, सबसे पहले हमारा उच्च स्तरीय पौध शोध संस्थान, ये श्रीनगर पौड़ी गढ़वाल में है, जहाँ पे हमारी गढ़वाल विश्वविद्यालय का केंद्र भी है। ये एक क्वेश्चन पहले बना था, तो इससे आप, और कुमाऊं विश्वविद्यालय का केंद्र कहाँ है, नैनीताल में। दूसरा है जड़ी बूटी शोध एवं विकास संस्थान, ये है गोपेश्वर चमोली में। औषधीय एवं सुगंधित पौध संस्थान पंतनगर में है। उसके बाद है रसायन विज्ञान एवं वनस्पतिक विभाग कुमाऊं विश्वविद्यालय, ये कुमाऊं विश्वविद्यालय का आपको पता है कि कहाँ है, नैनीताल में। और इसके बाद है रसायन विभाग एवं वानस्पतिक विभाग गढ़वाल विश्वविद्यालय, अभी बताया मैंने गढ़वाल विश्वविद्यालय का केंद्र है श्रीनगर। यहाँ पे है वन अनुसंधान संस्थान यानी F R I. F R I बहुत से लोगों को पता होगा, बहुत से लोग घूमने भी गए होंगे। ये है हमारा देहरादून, प्रेमनगर में स्थित है, देहरादून प्रेमनगर से पहले। उसके बाद है जीबी पंत हिमालय पर्यावरणीय एवं विकास संस्थान अल्मोड़ा, तो ये आपका कटारमल कोशी में स्थित है जीबी पंत। अब यहाँ पे आपको कुछ सनों की लिस्ट दी है, ईयर्स की लिस्ट दी है, वो आपको ध्यान रखनी है कि पह, और ये है हमारी वन नीतियाँ, वनों के संरक्षण के संबंध में जो भी नीतियाँ बनाई गई, जो भी कानून बनाए गए वो यहाँ पे है। तो पहला कानून जो बना था वो बना था हमारा 1865 में, 1865 में। तो पहला कानून क्या बना था, भारतीय वन अधिनियम। आपको ये ध्यान रखना कि कब बना है और कौन सा बना है। ये आपको ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि भारतीय वन अधिनियम कब बना था, तो आपको ध्यान रखना है कि 1865 में। उसके बाद आया था वनों के वैज्ञानिक प्रबंधन के लिए, यानी उनको साइंटिफिकली कैसे बचाया जाए, कैसे ऑर्गेनाइज किया जाए, तो ये बना था आपका 1884 में कार्य योजना वन विभाग द्वारा। उसके बाद है 1948 में, 1948 में केंद्रीय वानिकी परिषद का गठन हुआ। 1950 में वन महोत्सवों का आयोजन शुरू हुआ, वन महोत्सवों का आयोजन उन्नीस, यहाँ पे देखिए आप दो दो साल के गैप में तीनों चीज़ें हुई हैं। सबसे पहले केंद्रीय वानिकी परिषद हुआ, फिर वन महोत्सवों का आयोजन हुआ, और 1952 में क्या हुई, आपकी नई राष्ट्रीय वन नीति शुरू हुई थी। 1952 में आपकी नई राष्ट्रीय वन नीति शुरू हुई और 1998 में इस जो वन नीति बनाई थी इसमें कुछ संशोधन किया और फिर आई आपकी संशोधित राष्ट्रीय वन नीति। ये देखिए आपकी यहाँ पे तीन चीज़ें तो लगातार हुई हैं दो दो साल के गैप में, और फिर ये हैं दोनों, तीनों, तीन चीज़ें और हैं। अब यहाँ पे है वन शिक्षा। वन शिक्षा से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है एफ आर आई से, अभी मैं बताऊंगी आपको कि क्या है वो, वो उस वो क्या होता है। देखिए सबसे पहले आपका है 1865। 1865 में आपका क्या हुआ था कि भारत के प्रथम वन महानिरीक्षक डॉक्टर डिट्रिच बेंडिस की नियुक्ति हुई थी। सबसे पहले आपकी ये कोई एक आदमी है जो कि क्या बना है, प्रथम महानिरीक्षक बना है, इसकी नियुक्ति हुई। इसने क्या करा, अब इनकी सलाह पर आपका क्या हुआ, 1878 में देहरादून में देश के प्रथम वन महाविद्यालय का निर्माण हुआ था इन्हीं की सलाह में, और इसका नाम रखा था फॉरेस्ट स्कूल ऑफ देहरादून, यानी कि 1878 में। अब अगर आपको बोले जाए कि एफ आर आई का निर्माण कब हुआ, गठन कब हुआ, कब बनाया गया था, तो 1878। अभी आपको यहाँ पे एफ आर आई नहीं दिख रहा होगा, अब मैं आगे बताती हूँ। और इसका नाम क्या करा, 1884 में इसका नाम बदलकर इंपीरियल फॉरेस्ट स्कूल कर दिया गया। पहले इसका नाम था forest, forest school of Dehradun, then नाम चेंज करके इंपीरियल फॉरेस्ट स्कूल कर दिया गया। उसके बाद फिर नाम बदला गया 1906 में, और 1906 में इसका नाम कर दिया गया इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट। अभी तक ये जो काम, ये जो इंस्टीट्यूट था ये रिसर्च वर्क के लिए नहीं था, अभी तक इसमें शोध शोध संबंधी कार्य नहीं होते थे। अब इसके बाद ये रिसर्च वर्क के लिए भी हो गया और इसका नाम हुआ imperial forest research institute. Then जब आ, हमको स्वतंत्रता मिली 1947 में, उसके बाद क्या हुआ, इसका नाम बदल के कर दिया गया इंडियन फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, यानी एफ आर आई। तो अगर क्वेश्चन बनता है कि एफ आर आई कब बना था, तो ये बना था आपका 1878 में। क्योंकि कई बारी ऐसा क्वेश्चन आता है कि आपको चार चीज़ों का नाम दे दिए जाएंगे और पूछा जाएगा कि इनमें से सबसे पहले कौन बना था, तो आपको ध्यान रखना है कि एफ आर आई बना है आपका 1878 में। अब है आपका कि वनों, वन संबंधी कुछ आंदोलन, कि वनों को बचाने के लिए कौन-कौन से आंदोलन किए गए थे। यहाँ पे है रवाई आंदोलन। तो पहले भी आपने क्लास में पढ़ा है, सर ने आपको बताया है कि नरेंद्र शाह के समय क्या हुआ था, एक नया कानून शुरू हुआ था, ठीक है। और इस, इस कानून में क्या था कि किसानों की जो भूमि है उसको भी वन भूमि में शामिल किया जा सकता है। तो इसके विरोध में क्या हो गया था, 30 मई, उन, आपको ये डेट याद रखनी है, 30 मई 1930 को लोगों ने विरोध शुरू किया और जो उस टाइम का दीवान था वो था चक्रधर जुयाल।
इसने क्या करा कि निहत्थे लोगों पे गोलियां चला दी थी और कई लोग इसमें मारे गए थे। तो इसीलिए चक्रधर जुयाल को क्या कहा जाता है, आपको पहले बताया गया है, उत्तराखंड का जनरल डायर भी कहा जाता है। और आज भी वहाँ पे 30 जनवरी को शहीद दिवस मनाया जाता है। यहाँ पे 30 जनवरी नहीं है, 30 मई है, क्योंकि जब आंदोलन 30 मई को हुआ था तो 30 मई को ही वहाँ पे शहीद दिवस मनाया जाता है। तो अगर क्वेश्चन बने कि शहीद दिवस किस क्यों मनाया जाता है, तो आपको याद बताना है कि रवाई या फिर इसे तिलाड़ी आंदोलन भी कहा जाता है। और उस समय का शासक कौन था? नरेंद्र शाह। और गोलियां किसने चलाई थी? चक्रधर जुयाल ने। इनको का क्या, इसको क्या कहा जाता है? जनरल डायर, उत्तराखंड का जनरल डायर। उसके बाद है बहुत इंपॉर्टेंट चिपको आंदोलन। अब है चिपको आंदोलन। तो चिपको आंदोलन की शुरुआत जो हुई थी वो आपकी 1972 में हो गई थी और 1974 में है ये पूरी तरीके से इन्होंने आंदोलन किया था। तो इस आंदोलन में क्या था कि रेणी गांव एक गांव है चमोली में, गोपेश्वर गोपेश्वर के आसपास पड़ता है रेणी। तो यहाँ की एक विधवा महिला थी गौरा देवी, उन्होंने क्या करा था कि पेड़ों को बचाने के लिए वो पेड़ों से चिपक के, सब जो गांव की लेडीज़ थी उनको लेके भी पेड़ों से चिपक गई थी ताकि लोग, ताकि उसे वन विभाग वाले काट ना सके। तो इसी वजह से इसका नाम क्या पड़ गया था, चिपको आंदोलन। तो आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं कि 72 रेणी गायें, कुछ भी ऐसे करके कर सकते हैं कि आपको ये याद रहे कि 72 है, रेणी गांव है, गाय से आपका गौरा देवी हो जाएगा। और जो दो एक और इम्पॉर्टेंट इसमें क्वेश्चन बनता है कि ये 2014 के एआरओ में भी क्वेश्चन आया है कि गौरा देवी का मायका कहाँ था। ये बुक्स में मेंशन नहीं होता है, बहुत सी बुक्स में मेंशन नहीं है। तो इनका मायका था आपका लाता गांव, और जबकि इनका ससुराल कहाँ था, रेणी गांव। दो चीज़ें हो गई यहाँ पे, लाता और रेणी गांव। अब इसमें इस आंदोलन में जो मुख्य भूमिका निभाई थी, अब जो भूमिका निभाई है वो निभाई है आपकी सुंदरलाल बहुगुणा जी ने, ये प्रसिद्ध पर्यावरणविद थे, और चंडी प्रसाद भट्ट द्वारा। इसमें उन्होंने एक नारा भी दिया था कि वनों से संबंधित एक नारा भी इसी चिपको आंदोलन के टाइम पे दिया था। और इसी वजह से चंडी प्रसाद भट्ट जी को द्वारा भट्ट जी को 1982 में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। ये पर्यावरण के क्षेत्र में आपको दिया गया था। अब अभी हमने फॉर्मूला बनाया था कि 72 रेणी गाय, अब हमको इसमें लाटा भी ऐड करना है, लाता गांव भी, तो इसे बहत्तर रेणी लाटी गाय से लाटी भी ऐड कर सकते हैं। लाटी से आपको याद रहेगा लाटा, लाता, इंग्लिश में ऐसे लिखा रहता है एल ए टी ए, ठीक है। तो लाटा या लाटी गढ़वाल में या उत्तराखंड में जनरली उनको कहा जाता है जो बहुत बेवकूफ़ होते हैं, बहुत सीधे भी होते हैं, उनको भी लाटा कहा जाता है। तो आपको याद रखना है बहत्तर गौरा देवी की देवी की बहत्तर रेणी लाटी गाय। तो ये आपका हो गया चिपको आंदोलन। ये इंपॉर्टेंट आंदोलन है, इससे क्वेश्चन बन जाता है गौरा देवी से रिलेटेड, या फिर दो इसमें और फैक्ट हैं, सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट जी का। अब है हमारे पास पानी राखो आंदोलन। तो इसमें एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो जो ये पानी राखो आंदोलन चलाया था उफरे खाल के एक शिक्षक थे सच्चिदानंद भारती जी द्वारा। तो उफरे खाल में कौशिक सर की फर्स्ट पोस्टिंग भी थी, एलटी की पोस्टिंग, और ये हमारा गांव भी है और सच्चिदानंद भारती जी हमारे ताऊ जी भी हैं। तो वहाँ पे शिक्षक थे, इन्होंने क्या करा था, इनका नाम है सच्चिदानंद ढोंडियाल और भारती इन्होंने अपने आगे टाइटल लगाया हुआ है। तो ये चलाया क्यों था कि पानी की कमी को दूर करने के लिए पानी राखो आंदोलन चलाया गया था और इसके लिए इन्होंने पंद्रह लाख से भी ज़्यादा पेड़ लगाए थे। और एक चीज़ और बनाई थी इन्होंने कि दूधा तोली विकास संस्थान। अगर आपको पूछा जाता है कि दूधा तोली लोक विकास संस्थान का गठन किसने किया था, तो ये भी सच्चिदानंद भारती जी द्वारा किया गया था। और इसी इसमें तब क्या हुआ था कि गांव की जो महिला मंगल दल होते हैं, इन्होंने बहुत अच्छी, बहुत ज़्यादा जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, इन्हीं लोगों ने निभाई थी और पंद्रह लाख से भी अधिक पेड़ वहाँ पे लगाए गए थे। अब हमारे पास रक्षा सूत्र आंदोलन, ये आंदोलन भी आपका इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पे देखिए ये शुरू कहाँ पे हुआ था आपका, टिहरी की भिलंगना क्षेत्र पर, क्षेत्र में। अब एक यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि भिलंगना, मैंने आपको भिलंगना नदी पहले भी बताई है, किसकी सहायक नदी है, भागीरथी की। कहाँ जाके मिलती है, गणेश प्रयाग में, जो कि वर्तमान टिहरी है, गणेश प्रयाग में। और निकलती कहाँ से है, खतलिंग ग्लेशियर से। जहाँ पे भी जो चीज़ आ रही है मैं आपके उसका पुराना रिवाइज करते हुए चल रही हूँ ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए, क्योंकि ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस में आती हैं। अब देखिए उस टाइम पे यूपी गवर्नमेंट ने क्या करा था, उन्नीस सौ चौरानवे में यहाँ पे यूपी गवर्नमेंट थी, तो इन्होंने क्या करा था, ढाई हज़ार जो वृक्ष थे उन पर क्रॉस का चिन्ह लगा लिया था कि इनको काटना है। तो वहाँ पे अब फिर महिलाओं ने क्या करा, वहाँ उस क्षेत्र की महिलाओं ने रक्षा सूत्र बांधे थे, जैसे आप ऐसे लगा सकते हैं कि राखी बांधते हैं, तो फिर उसी टाइप का उन्होंने क्या करा, रक्षा सूत्र बांध दिया था और उन उन वृक्षों को कटने नहीं दिया था। और इसी वजह से रयाला गांव के जंगल इतनी वो होने के बाद भी वहाँ पे सुरक्षित रहे थे। उसके बाद आता है झपटो छीनो आंदोलन। तो ये झपटो छीनो आंदोलन उन्हीं गांव के लोगों द्वारा किया गया है जो कि आपका पहले चिपको आंदोलन, यहाँ पे आप देख सकते हैं रैणी गांव, उसका ससुराल हो गया, गौरा देवी का लाता गांव क्या हो गया है, मायका हो गया, तोलमा गांव, ये आदि आसपास के गांव थे। इन लोगों ने ही आंदोलन किया था। और इन लोगों ने क्यों किया था? चमोली में ही हमारा है नंदा देवी राष्ट्रीय पार्क। तो इन्होंने क्या बोला था कि इसका प्रबंध ग्रामीणों को सौंप दिया जाए, ये उनका आंदोलन था। और क्या करा था, 21 जून उन्नीस सौ अट्ठानवे को लाता गांव में धरना दिया था। लाता गांव उनका मायका था। और 15 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे में गांव वालों ने क्या किया, अपने जो, अपने जो जानवर थे, पालतू जानवर थे, उनको लेके वो नंदा देवी राष्ट्रीय पार्क में घुस गए थे। अब एक इम्पॉर्टेंट बहुत इंपॉर्टेंट आंदोलन है मैती आंदोलन। ये किसके द्वारा चलाया गया था? कल्याण सिंह रावत जी, रावत जी द्वारा। और ये ग्वालदम इंटर कॉलेज के, के शिक्षक थे। और जो ये आंदोलन चला था, ये चला था आपका उन्नीस सौ छियानवे में। अब जो कल्याण सिंह रावत जी थे, ये आपके वेदनी बुग्याल जो है, अभी जब बुग्याल का फॉर्मूला मैं आपको बताऊंगी शॉर्टकट, तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि वेदनी बुग्याल कहाँ है। तो वेदनी बुग्याल के संरक्षण में लिप्त थे। तो इन्होंने देखा कि बहुत सी यहाँ पे पर्यावरण को लेकर और वनों को लेकर दिक्कतें हो रही हैं। तो इन्होंने एक, इनके दिमाग में आइडिया ही आया, ये बात सम, ये सोच सकते हो आप। तो इन्होंने क्या करा, लड़कियों को लेकर ये एक नया रिवाज शुरू किया था कि विवाह के टाइम पे,
क्या करता है?
विवाह के टाइम पे जो लड़का व लड़की होंगे वो क्या करेंगे कि लड़की जब विदा हो रही होगी तो वहाँ पे एक पौधा लगा के जाएंगे और उसकी देखभाल करने की जिम्मेदारी किसकी होगी, जो लड़की का मायका पक्ष है उसके, उनके, उन लोगों के द्वारा उस पेड़ को जो आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी होगी उन्हीं लोगों के द्वारा होगी। तो ये आपको ध्यान रखना है कि किसके द्वारा शुरू किया था, कल्याण सिंह रावत जी द्वारा। कब किया था, उन्नीस सौ छियानवे में। और कहाँ किया गया था, ये ग्वालदम क्षेत्र में। ग्वालदम आपका चमोली में है। तो आज आपकी सारी नीतियाँ और आंदोलन आपके कंप्लीट हो चुके हैं। इसमें कुछ अभयारण्य या फिर नेशनल पार्क और जो चीज़ें बची हैं वो मैं आपको शॉर्टकट से अगली क्लास में बताऊंगी। फिर मिलते हैं हम अपनी अगली क्लास में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, पढ़ते रहिए।